आपने तो आपके लामने रोपाने कने यहां आपने नापने अफसी ने लिए रामेंग हो में पूप धिन्धार्य इंधार्य निन आपको रूसरीर। बच्छन आयन समंदब बजलाया श्याप्तारो हो मसावा यूहू फार्टी लेलो बेटी पिताजी हमारे गाँ में नाग पूर्निमा कितनी धूमधाम से मनाते क्यों है नाग देवी हमारी इस्थ देवी है बेटी पिताजी सुना है आज रात शिव पूजा के लिए नाग लोक से नाग कन्याएं भूलोक में आ जाती है ये बात सच है क्या पिताजी किसे ने उन्हें देखा है या ये सब पहानिया है देखो बेटी देवी देवताम पर विश्वात करो और उनके पूजा करो उनके बारे में ऐसे प्रश्ट करना महाबाप है खालो बेटी, मेरी अच्छी बेटी है ना थोड़ा, खालो बेटी ये क्या गया, तुम्हारी उम्र हो गई है, बेटी भी सयानी हो गई है फिर भी उसे अपने हाथों खिला रहे हो इस काम के लिए कौरत मैं भी दूँ पगली, बच्चों को माबाप से ज़्यादा प्यार और कौन देगा मैं जब 50 साल का था, तब भी मेरी माँ मुझे खिलाती थी बेटी, ये अंगुठी, आज से तुम पहना ये क्या बैनवी जी, लाकों रुबे की अंगुठी बच्ची घात में दे रहे हो तो क्या हुआ, बेटी को पहनाने का मन किया पहना दिया, तुझे क्या आपके बच्पन के दोस्त, विशंबर के बेटे रंजीत ने आपसे बातें करने के लिए आपमी बिज़े हैं, बाहर इंतिदार कर रहे हैं किसलिए हैं? लगता है कुछ जमीन जायदार का लफड़ा है जैराम जी की जैराम जी की क्या बात है? इन्हें रंजीत ने आपसे चुम रुका जी बात ही है, रंजीत के पिता ने मरने से पहले कहा है कि उन्होंने आपसे कुछ जमीन खड़ दी थी लेकिन अभी तक वो जमीन उनके नाम रेजिस्टर नहीं हुए इसी बाते में अगर मुझसे कुछ बात करनी है तो वो खुदा के मुझसे बात कर सकता है इस तरह तुम लोगों को दूद भीजने की ज़रूरत नहीं यही मेरा जवाब रेजाके बोलिए लस्ती बी लीजे एई फियो बोलते ही पीने जगे बेश हर्मो जबीन उसके बाप के है क्या फिर कभी यहां जबीन के बात करने के लिए आदमी भेजे तो जूते मारूगा ऐसा बुड़े रखाए जाके रंजी से बोलो अब पीलो उसको अपने पराय की पहचान नहीं है अपनी बेटी और रंजी को मैं नहीं पाला था दोनों की शादी करने का फैसला भी किया था थोड़ी सी जमीन के तुक्रे के लिए निमारा मारी सुनो आज चंदर के रहन होने वाला है तालाब में जाके स्रान करना है संतरियार हो जाओ तो आज से के बाद तुमने मुझे क्यों नहीं बता दूगा वालाब में जाद के लिए वालाब में लुझे को जाद के लिए पालाब में जाद पूआए जाद करना है झाल झाल पुर्ण और करे लिए प्रफूज प्लार कांप्ला कुछिए नही है। कि अधिए वे अधिए रखवाएँ पर्दान्स लोग है आपास जिनका हूँ वो लोग के दो पुजाएं है जिनकी अनंत्रा का जा है मुक्चद जिनका मेरे माला है वे दो भी देगा जिगना का हर दिंगार गर के दर्चन दिया है जम्मा सायमा कर दो कर दो दो, कर दो दो किस्याओे जो से अनंत्रा को जब दो पुजाएं है चौर ना करो अफी शब ना करो अफी शब् हमार न श spaghetti करो इस्क पूरेश करो हुआ हां कितना सुन्दर है फुलोक यह हमारे नाव्यूक से भी सुन्दर है क्या देवी हां सखी यह हरी भरी घाटियां यह शांत बात अवर मुझे आकर्शक लग रहा है मुनुश्य को हमारा नागलो का अकर्शक लगेगा यही स्रष्टी का रहत से है अद यह से छोड़ो चलो चलो थोड़ा समय और यहां बिताएंगे नहीं देवी आज चंद्र ग्रहन है ग्रहन के सामय वो दूश्टी दंद आकर्मन कर सकता है वो तुमसे प्रतिशोर लेनी का आफसर ढूल रहा है चलो चलते हैं कोई बात नहीं ग्रहन आरम होने से पूर भी हम यहां आथ निकल जाएंगे देखो चामनी में हिरन अरे उसे छोड़ो जानी का समय हो गया है तो लो चलते है रुको अभी आतनी हो अरे देवी जाओ अरे आए तो आया था करें आरम होने वाला है और देवी अभी तक नहीं आए अब हम क्या करें चलो हम रुक चलते हैं नहीं तो नागराज क्रोधित हो जाएंगे हाँ चलो हाँ कर दो क्या जाज तो क्या कर दो प्रिति रिवाजों के अनुसार ग्रेंड शुरू होने से पहले भी और खतम होने के बाद हिस्क्रान करना पड़ता है मामुली साथ चोंड़ें मैं चुपराओ आधेवी संगट मैं मैं खरा खरा देखता रहा हूँ मैं आकरता हूँ रातेवी इसाथ रखो ग्यां तुम क्या करिए बेली रुप जाओ रातेवी प्रुकराओ प्रुकराओ आधेवी वाँ लिवाँ आцен शोपरिया पर जग़ कि और फिड़ गज़ दूआ हुआ हाँ लग़ खुआ हाँ भुआ जूआ हाँ थप कह जए हाँ अज इड़ को लग़ खुआ हाँ हाँ मलं जूए हाँ उस बेचारी का अपना कहने वाला सिर्फ इस बुड़ा बात है, वो भी चड़ा गया, अब उसकी जिन्दगी हमारी है, जायता भी हमारी है, हमें जो मर्जी में आए वो कर सकते हैं, अब हमें रोकने वाला कोई है, कोई भी नहीं झाल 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 झा झाल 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 फोटे बाबू थेको बाल थेको झाल तुमा ले रहे हो यहां पे इतनी सारी लडग्या पिश्टिक लेगे होटों से चपक चपक के चुमा यह भगा के यहां कपका लपक लपक करके चुमा ने रहे हों मेरी नजर में यशे कभ जी नडर्य चेंपियन नहीं होता है, लड़कियों को पर्त आने वार उइयर ही। अर Kalija मुझे मेरे साथ प्यार करने वालों में कोई दल burner ज़स्पी नहीं है। मैं जिससे प्यार करूँ यूछ उसी से मतलब है। आप जिससे प्यार करें वो कहा है। दिल से आवाज दूँ तो वो जरूर आजाएगी। तो आवाज दूँ से मैं भी देखू। दियार्ज, कम आण। अरे है तुझसे इश्क दिल कर, ओ जान जाम छुप गए किधर, तुझे ढूड़े लेके दिल हाथों में। तू कर ले दिल का संगम, तू का ले मीठे सरगम, बजने दे सास दिल को सुर में। ये दिल तुझे को करें शारा, बड़ा है प्यारा, प्यारा नजारा, निला ले आप जनिमन मुझे से। तुझे साथ आपनी जी मीची प्यास है क्यों मिलन की आस है तो नहीं है सामने फिर भी दिल के बास है है निली प्यारी प्यारी तेरी आखे हाए रबा घुरी हवा में तुड़े सुलते तेरी हाए रबा घुरी ये तेरी बाहे हाए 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 रबा पैके ये क्यों दिन में रते को तुझे आए रबा तु है तु है तु बुलों की जावानी तु है तु है हाव की रवानी है तुझसे इश्क दिल पर हो जाने जां छुप गई किठर तुझे ढूने लेके दिल हाथों में हाथ तु कर ले दिल का संदम तु गाले मीठ सरगं बजने दे सास दिल का सुर में है जुन मी जपनी करे तंग मोहे में जपने ख॥ अनिकरि means तंग मोसे udah तु है जपनी करे तंग मोसे मतशन में भड़तिए्टे अगन चरह त मेरा भेद रूनदे हैंसे जड़क होग मिया कर जोगे में मरोगे जड़ा पैद रूनदे है जय और हम किया जय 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 आय भी में चुपी दिल में प्यार है चुपा राद दिलग में है चुपी भाद दूग में चुपी सुपा तेरा दिवाना होना तुझको भूल पाऊंगा मैं, तुझाए कि जहां भी पीछे पीछे आऊंगा मैं, काखे तरा न तेरे तिल को पहलाऊंगा मैं, होती है क्या महँबत तुझको प्रदलाऊंगा मैं, चुकी चुकी ना तेरे कहती पेरी, तु है तु है पेरी है तु मेरी है हमसे इश्क जोगर तू आजा दिख मैं धर तु दूंजे लेके दिल हादों है मैं कर लू दिल का संगं मैं का लू थीखे सर्गं बजने दू साग दिल को सुझ में ये दिल तु छबा तरी कि शारा बरा है प्यारा प्यारा नसारा मिला लोग के जारे हमें तुझे से ये कौन कालिया चोड़ी चिपे हमारा गान हमीकु सुना रही है आप ने उसकी चालवाल के बारे में गाना गाय था ने उचे सुनकर कोई चुड़ेल आपर फिदा हो गई अबे चुड़ेल मुलाद टियार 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 कमान कमान बहुत सुन्दर है ना ए लड़की कौन हो तुम ये क्या अचनभी की तरह बोल रहे हो तुम इस जीप में कब आके चड़ें अरे वाह उन्होंने चड़नी को कहा से चड़ गई सो गई थी आना सुनके जा गई सुर अच्छा था इसलिए सुर से सुर मिलाया पतायाम ए लड़की इनका नाम सुरताराम नहीं है विजे है चुप रहो जिस नाम से इने बुलाना मुझे पसंद है वही इनको भी पसंद है इन्होंने कई बाद मुझे कहा है यह क्या पकॉस है तुझे मैंने चीप में बैठे को था यह क्या जैसे कुछ जानते ही नहीं जैसे कुछ हुआ नहीं इसका बात कर रहे हो ज़से मुझे पहली बार देख रहे हो तुम मुझे शादी के मंदब से किट्नैप कर के लाया हूँ इनको किट्नाप पर दे जाने के लिए हजारो नगें क्यों में घड़ी हैं यह भला ही मुझे भगा के न लाए हूँ प्यार करने वाले को छोड़के ये बिना मर्जी की शादी मैं हर्किज नहीं करूँगी मन्का मिलने सचमुच की शादी है अपने प्यार को मंगल सूते बना के मुझे पेना दो साच अन्मों को साथ फेरों में बदलके लगता है ये लड़की जरूर किसी पागल खाने से भाकर आई हुई है सरा लाट ब्यार से बाते करके इसे चुप चाफ पागल खाने वापस लटा देंगे परना ये पागल लड़की अमने कले पर जाएग यार तीक है का का गई अरे एए ही तो थी वह पागल रहिए पघली आएए वह पगली नहीं थी कप चोर नहीं थी यह लूह नहीं थी कप चोरनी थी तो गया चल आए जलें कच वह मेरे अ करता एक है लो नमस्ते चोटे ब आब लंस्ते भाइ आगे क्या ने वह कल सुबह आई है बाप रे बाप कुछ भी को छोड़े बाबू वह मामुली लगी नहीं थी बड़ी पहुंची हुई खिराडी है वो अरे तब ही तो उसने कब चुराया अब मेरे चैंपिन बने का भी क्या फाइदा का लिया तेखो वहाँ अरे यह तो मेरा ही का पर यहां कैसे आ गया अरे यह तो पंक लगा के उड़के आ गया वक्त आने पर जिसे जहां आना चाहिए वहां अपने आप आ जाता है वो तो ठीक है लेकिन यहां कैसे आया कौन लिग रहा है इसे मैं मैं ही इसको यहां लाई थी तुम तुम यहां यहां पंची यहां नहीं तो बेचारी कहां जाएगी देखने में तो मासुम लगता है पर कभी नहीं सोचा कि तू ऐसा काम करेगा क्या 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 है मैंने इसे प्यार करगे शादी का वादा करके अब अपनाने इसे मना करता ह तादी मा मेरी बात सुनिए ये लड़की कौन है मैं जानता तक नहीं जानता अगर नहीं जानता तो ये कफ इसके पाद कैसे आ गया बता कैसे आ गया अभी इसे टी करता हो कौन हो तुम क्या चाहती हो क्या हो बिटी रोती क्यों हो ये शाजा समच में मुम्तास बनी और ताज मेल के पास इंकी खौईश पूरी कर दी इसकी सजा मिलनी ही जाए हम मैं नहीं जियोंगी मुंबई मिलकी निजे सरक के मर जाओंगी वो गाड़ी या नहीं आ थी खामश्य तुम्हें जो भी चाहिए मांगो जितने भी रुपे चाहिए दे दूंगा यहां से दफा हो जाब बोल रहा है दाजी मा विजे तु चाहे कुछ भी कर ले लेकिन किसी मासों के साथ खिलेगा तो चुपने रहूंगी तेरा बड़ा भाई कल सुबाद दिली से लौटा है बापरे आगया सदा हुसेन बापरे पुरी साफ सर दीवार पर ये कांची टूड़े कैसे आजकल चोरियां बहुत हो रहे हैं इसलिए लगवाए है चोरों का डरे तो सेक्यूर्टी बढ़ाओ लड़की के बारे में उसे पताना चले इस बात का ख्यार रखना समझ गया ना क्यों बेटा रंजी तुम आ गए फ्लाइट में कोई तक्रीफ तो नहीं हुई नहीं प्लाइट की कोई तक्लीफ नहीं थी तक्लीफ तो तुम हो उसके दूसरे दिन गुलाब जामुर नहीं था है उस पूरी के बचे ने सब बोल दिया मुह बन रतनी के लिए तीन गुलाब जामुर से बूस में दिये थे यह चिला क्यों रहा है पता नहीं विजे तुझे एकाउंट्स चेक कने के लिए बोला था ना चेक किया था भया सिफ दस रुपे शॉट फड़ रहें बाकी सारा हिसाब की लें आप उस दिन तो अपने फ्रेंज के साथ पिकनिक गया था तो एकाउंट्स का चेक किया तुने है आज कर यह घर नहीं ड्रामा कमणी मन गया बात की है पूरी साब जी कहिए रामपुर मुझा हमारी जमीन है उसे बेचना है इंतिजाम कीजिए अभी आधे दाम भी नहीं मिलेगी आधे दाम मिले तो भी ठीक है वो ठाकूर रंदीर सिंग भी उसी गाउं का था जो इस दुनिया में नहीं रहे उनकी बात तू करते हो बस करो हमें धोका देने वाले उस रंदीर सिंग का गाउं है और उस गाउं के नावं से मुझे नफ्रा थे इसलिए उसे बेचना चाहता हूं इनको उस काउं का नाम लेने से गुस्सा क्यों आता है रंदीर सिंथागूर के खांदान और इनके बिच कुछ चमीन जाइदत करना पड़ा है रंदीर सिंग इनकी पिदा को धोका दिया समझ के दोनों खांदानों के भी दरार पड़ गई है यह सब तुम क्यों जाना चाहती हो क्योंकि मेरा भी छोटा सा जग्रा है उस गाउं में अबे कालिये इससे पीछा कैसे छूटेगा बोलो जूं की तरह जबगिया साली छोटे है बाबू एक डौट पूछू कहीं सच मुस्तुम साथ रहां बनके उसे ताज़ा है अमा बस ऐसे ही पूछा था वो लड़की दादी मा के पास लेट गई है थोड़ी देर में गहरी नीम सो जाएगी हम जाके हाथ मेर बाल के और दिली की माल गड़ी में डाल देंगे इसलिए जब तक मैं इस घर में हूँ तब तक ना सोने की कसम खाई है बेवकूफ तो तरह इस वक्त तु यहां कर रहे है यहां देखो तुम मेरे बारे में कुछ भी बोलो कोई नहीं मानेगा अभी जाके तुम्हारे भाईयक को जगा के अपने बारे में सब कुछ पताती हूँ पताती हूँ क्या पताओगी क्या पताओगी मुझे क्या समझ रखा है मैंने अब तक 32 खतल गिया है जानती को से सोई में मूर्गयों का ना तुमें यह भी पता है और बताओँ बात्रूम में चोरी चुपे दारू पेरे थे यह भी मैं जानती हूँ बड़े भाईयकों बदा दू हाँ क्यों छोटे बाबू यह कैसा बचना है लड़की को कोई बीन समझा क्या बजाया और फेंग क्या देखो बैन किसे में कुछ का तो मैं मौदूद हूँ तुमारा बड़ा भाई हमारा रंग अलग है पर खून एक है देखो मेरी माँ वो बात फुर्माली बात महरणी करके बहुत को बड़कून नहीं बोलूंगी खबरदार खबरदार सुनो नीम नहीं आरे गोद में लिटा के लोरी सुनाओ तुभी जा यहां से विजे आया क्या है यह अधिलाद के शोर शराबा कुछ नी अरे इस तरह हकला क्यों रहा है कुछ नी भाईया एक नई धोन है चिकन ड्राम स्टेग अब बसकर जाके सोजा ए सुनो हिटलर गए क्या बस जाए रहे हैं हिटलर लेकिन वह यह लड़की कौन है भाईया पूछ रहे हैं ना उन्हें जवाब क्यों नहीं देता वो बात यह पीश में बोली तो माट आनूगा उससे क्यों हमका रहा है उससे प्यार का ढ़ंग करता है इसलिके हमें ही शादी मंदूर नहीं होगी या भी बड़े भाई के होते हुए पहले दूश शादी करेगा तो मुझे बुरा लेगेगा यह सोच रहा है नहीं भाईया यह सब जूट है ड्रामा है जी यहीं सच है इस डायन को हमने पहले कभी देखा तक नहीं तू इसकी वकालत करता है आप डांटी रहेंगे हमारी बात भी सुनेंगे क्या सुनों बोग ठैरिये मैंने जो भी कहा सब छूट है यह तो मुझे जानते भी नहीं अनाथी तो आपके भाई के प्यार के बहाने से इस घर में आ गई मेरा काव रामपूर है रामपूर? हाँ रामपूर मेरी मौसी और मौसा सबरदस्ती मेरी जहिदा धड़पकर 70 सार के बोठे के साथ मेरी शादी करवाने वाले थे इसलिए मैं भाग के आ गई लेकिन तुम हमारे घर में क्यों आई हो? मेरी मौसी को उस गाउम में सिर्फ आभी में है इसलिए मैं आपके आश्रे में आई हूँ रसी जल गई पर बल नहीं गया रणदीर सिंग के आद्मियों का घमड अभी तक नहीं टूटा मेरे पिताजी के साथ उसने जो धोका किया उसका बदला लेने का मौका ढूंड रहा था अब तुमारी वज़े से वह मौका मिल गया विजे गाउं की वह जायदात बेचने यह मैंने का था ना पूरी सबसे हम वह जायदात बेच भी सकते हैं इसकी मौसी का दिमाग भी ठीक करेंगे और साथ ही रंदीर सुनके कुतों के नाक जमीन पर अगड़ेंगे लादीमा हम कली रामपूर चलेंगे चलादील दार चलो रामपूर के पार चलो हमें तैयार चलो डेवी तुम्हारा घर का है मेरा घर हाँ उधर बाई तरफ खेट पार करके दाए मोट में पीपल का पेर है उसके पिछे आम का बगी चाहिए उसके पीछे तीन माप बस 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 तु इसके साथ जाके इसका घर कहां पर है वहां क्या गडबढ़ है वो लोग कैसे हैं सब पता लगा कि अपने फार्मस पूर आ जाना पुरिश्मर्षार दो दिन में सारे काम लिईता है वापक्त रूं आ कंट सारे हमां देया कर दो घ्र चल करो दो और ट्क मंधा और अरे सुन गिना ठोल करो का आँए तुमारे तीन माने कघर वहीं कहां मेरे तीन माले की बिल्डिंग उसके पिछे बड़ा सब ले रहा हुँ गायब हो गई गायब हो गई एक दुबार हाथ उठाना गलत पात है मैं पूछता हूँ मैं पूछ लेता हूँ मैं यही पर पिछले 20 सालों से रोज यही काम कर रहा हूँ करता हूँ कभी उपरवा लक्तिपा करता है कभी नहीं करता हूँ वो छोड़ो यह बिल्डिंग कहा है बता यहां बिल्डिंग कर दूर गाय का गुबर सकते ही मिलेगा प्रभू जाने तुम्हारी शेकल में क्या ज्यादी है ट्रैफिक क्लियर हो गया पेट में हल्चल मजी और हल्का हो गया हल्का हो लोटा अभे टकले तुम 20 साल से यहां बैटके यहीं काम कर रहा है सुनिये मेरी बात हो सुनिये सुनिये तौप क्या बात है क्या हुआ एक और नहीं कहानी शुड़ो कर दिए हम वो शेर हैं जिसे चुपा भी नहीं डरता हम दोनों को ले जाके वो देखो मेरागर वो देखो मेरागर तेके उंगली उठाओ उठाओ तके जारी क्या हुआ बेटी बात यहीं कि चुप सुनिये तौप तौप रहो भाईया इसका घर इसकी मौसी इस ते शादी करने वाला बुट्टा सब के सब वहां उस नदी के पार हैं मैं कुछ बूलता उससे पहले ही इसकी मौसी गंदी जुबान से मेरे उपर बरस पड़ी हमारी बेटी को जाके खराब कर दिया इस तरह मुझे गली बक्ती जारी थी वो जानते हो मेरे ही साम में देवी को घसीटते हुए उस बुटे से जबर्दस्ती मंगल सूतर पैनाने वाली थी तुम यूही देखते रहे बिल्कूल नहीं दारी मा देवी पर तुम्हारा कोई हग नहीं है उसकी शादी का पैसला सिर्फ वो ही कर सकती है और कोई नहीं कर सकता एसा मुस्तोर जबाब देकर आया हूँ मैं एसा करना है कैसे करना है यह सब बात तुम दोनों अच्छी तरह सोच लो तब तक देवी मेरे पास रहेगी तुम चलो बेटी चलो तुने इस लड़की के बारे में कुछ सोचा अभी तक तुन भीया अब कुछ कुछ सोचने सच में क्यों बदला ये बात अभी सकत मेरी समझ में नहीं आई तो तरह देखो चूंपयवाली तुम्हारी बात जूटी हो सकती है तुम धोके बास हो सकती हो लेकिन कोई भी लड़की किसी के घर में खुसके ऐसा नाटक करके बातें करती है तो वो किसकदर मुसीबतों में भसी होगी कितनी मजबूर होगी इसका मुझे ऐसास हो इसलिए मैं भी तुम्हें नाटक में शामिल हो गया लेकिन मुझे सच जाना है तुम हमारे घर क्यों आई हो हमी लोगों के साथ नाटक क्यों कर रही हो बात बात पर जूट बोलके इस तरह सबर्दस्ति अगर मैं तो कुछ तो वज़र होगी अगर कभी सच बताने का मौका मिला तो पहले तुम्हें ही बताऊंगे अगर तुम्हें वाकई मुझ पर भरोसा है विजय तो जब तक मैंने ही कह दी तब तक तुम में इस बारे में कुछ नहीं पूचा के हमारे पास रहनी चाहिए क्यों तेरे हाँ चोड़ा हूं वेचारी की चान मतले इसका मरा हुआ पात या त्याजार देंके तुकी होता होगा बेटी ये घोर अन्याय मैं नहीं देख सकता उस मामूली अंगोठी के लिए ये चुड़ेल तुझे पांची पे लटका देगी रेक की बीचे डाल देगी क्या पर देगी जेख सकता है के डेख टेगी ये पेजे बीचे बीचे हुप३। जड़ ईπα पूमार, अदको ह temporarily iss fine हुप आए सुनिता आप मेरा नाम देवी है, तुम्हारे पिताची का बड़ा एसान है मुझपर, जिसकी वज़से मैं तुम्हें देखने आई हूँ मौत भी मेरे करेब नहीं आती, मुझे अपना समझ कर मेरा हाल पुछने वाली तुम कौन हो? पखली कहींगी, जब यह अत्याचार बड़ाय तो उसे मिटाने के लिए ईश्वर ने कोई न कोई अवतार लिया है, कहते हैं जिसका कोई नहीं होता, उसका भगवान होता है ये लोग, तुम्हारी कुल देवी नाग देवी की अंगोटी थोड़ी देर मैंने सुच्चा कि नाग देवी भी मेरा साथ छोड़ गए तुम रोज उस नाग देवी की पुझा करती हो, क्या किया है उसने? तुम्हारी पिताजी जलकर भस मो रहे थे, तब क्या उनकी रक्षा थी? अनाथ होकर तुम भूखी प्यासी तड़प रही थी, उसने एक बार भी तुम्हे भोचन कर आया तुम यहाँ पर तक्लीप उठा रही हो, तो उसने तुम्हें तसल्दी दी, क्या किया है उसने? देवी, तुम नादेवी के बार में क्या जाती हो, जो उसको दोर्श देती हो? साहेक की तरह रहे के मेरी मदध की है ? कितनी मुसीबतों से मुझे बचाया है सिर्फ मैं जानती हूँ अब कभी मेरी नाग देवी के बारे में कुछ बुरा कहा तो मैं चुप नहीं रहूँगी अच्छा बबाब भूलो गई अब कभी तुम्हारी नाग देवी के बारे में कुछ भला बुरा नहीं बोलूँगी ठीक है देखो, कल नाक पंच में है, गाउं के उत्तर के और चपगी जाए, वहाँ मैंने नाक का एक बिल देखा है, मुझे विश्वास है, तुम्हारे नाक देवे वही रहती है, कल तुम जाके उस बिल में दूर डालोगी, तुम मुझे विश्वास है, कि तुम्हारे सारे अपने लोग तुम्हें हो अपनाईगे तक इस भिलमे दूद डालना आज डाला आज वात पद्धो पिल में चला चला पर अपन्छान नहीं मिला यह अज्छली साल जब आपके शीओ से बना हुआ है कौन हो तुम लोग हमारे भाग में क्यों आयो आज नाक पंचमी है यहां नाक का बिल है दूद चढ़ाने आये हैं तो क्या बिना पर्मिशन के कहीं भी खुछ जाओगी आज कल के जमाने में भी ऐसा अंत्रिश्वास दूद जो इंसान के जीने के लिए जरूरी है उसे इंसा पहने वाले सांप को भी दूद पिलाना बेवकुफी नहीं इंसानियत है जब बहुत से गरीब बच्चे दूद को तरसते हैं ऐसे में दूद का इस तवा मिट्टी में बाहर देना ना इंसानियत है ना ही भक्ती भक्ती बहने वाले दूद में नहीं पीने वाले सांप में भक्ति तो मन में होती है यानि तुम लोग जो दुट डालने वाले उसे साप आके पिएगा अच्छा पिने को को देखते हैं ऐसा वो तो भक्ति के बारे में अपनी राय बदल दूँगा नहीं तो तुम आज से ये पुजा पाट करना छोड़ दोगी बुलाओ तोहरी मैं दर्शन करू तुझको पूजू जग में है तोहरी माय जनरी तुम तोहरी करती हो आयती दर्शने मुझे आए है पाट पे तोहरे हम शांति दे माय चारों बेदी तोहरे दिल के बार बने ओ देवी माँ कोई जोदा लोग की बासी तुझ में भग पंच में देवी माँ मुझे तुझ में तुझ जाओं में तुझ जाओं में पहे देवी दारा प्रेम की मुझे तुझ जाओं में तुझ जाओं में पहे देवी दारा प्रेम की नहीं की आरे दुझ जाओं में डिल का रहाज की तुझ जाओं में तुझ में तुझ जाओं में धारा प्रेम की कर दो कर दो अपाट लगा रहा है जरूर को बात है कितनी सुन्दर और सुशिल है वो लड़की नास्ति को आशिक बनाकर उसके मन में भक्त की भावना डाल दी जाने किस घर की बेटी है आप ही की करगे है वो क्या हमारे घर की बेटी है हां बिलकुल सुवर्गी रंधीर सिंह की बेटी है क्या कहा वो रंधीर सिंह की बेटी है यानी मेरे होने वाली बहू बेटी सुनीता तुम्हा दिल बेटी आओ मेरे पास आओ आओ बेटी आओ गरम-गरम पकोड़न चिलाते हैं बैठो जानती हो बेटी यह तुमारा ही घर है यह बेशन भी तुमारे घर का है तेल भी तुमारे ही घर का है ये सब हम ही खाएंगी तो अच्छी बात है क्या बोलो? इसलिए ये सब फिर्फ तुम्हारे लिए बना रहे हैं ये सब मेरे लिए? हाँ तुम्हारे लिए क्यूंके आज तुम मेजर बन गई हो सुनरी आज चाहे कुछ भी हो जाए बेटी के खाने के बाद ही हम कुछ खाएंगे देखती क्या है? गरम गरम निकाल के बेटी के आप में रख दे रख दे ना क्यूंके नाप पंच्पी के बहाने घुमने गई थी तुझे बाहर जाने सब मना किया था अरी बस करना अब ये कोई छूती बची थोड़ी है आसे ये मेजर हो गई है देखो मेजर मेडम इन दोनों का आख़ों पर दस तकत कर दो ये क्या है? इसमें लिखा है कि तुम अप्ति सारी जाइदा दमें दे रही हो ये खंटे के अंदर इन दोनों का आख़ों पर दस तकत कर दे नहीं तो लाल लाल दाहक ते कोईलों को खिला दूंगा और तुझे तेरे बाप के पास पहुंचा दूंगा ये साम वाला तांत्रिक में देखता हूं औरे वसे सबसे मरा तांत्रिक में खुझी हूं मंत्र भूंग दिया तो सोना भी कोईला बन जाएगा उस लगकी को कोईला खिला दूंगा जलता हुआ कोईला मर गया ये पातना पुझा ये तान सता ग憂 नाएट गया द Yap ions हुझी गल्हा गपातना फीज बजे ये तैऴलुछ उरीक में दिया प्या प्योंह हुझी कोई खान Happя ते अटी है में बाह टॉब ये खिल्या सुनीटा.. वे बैटी शुनीटा.. सुनीता.. वे incredible.. जानती हो महा आपको देखने के लिए आनखे तरस रही थी… वोलिए जी आप अच्छी तो है ना.. अब हम भी क्या करें बोल पर यह ना तू देख तो कौन आया है ऐसे क्या देख रही हो बेटी यह कोई पराई नहीं दादी मा के बराबर है तुम्हीं ने पिता इनको मा बुलाया करते थे मा जी फोल की तरह देख भाल करती आई हूं ने इसकी बिन मा बाप की बेटी के लिए खाना पकाते पकाते हम सब के चेहरे ही पगए हैं अगर तुम्हारा बाप इनके बेटे के साथ दोके बारदी नहीं किया होता आज दोनों खांदान ये एक ही बनके रहते उन्होंने इनके रूपयों को हरप लिया वो सारी बाते मैं खुद कर लूँगी पहले तुम तीरों जाकर अपने जले चेहरे पर महरम लगाओ ठीक आओ बेटी क्यों जी जो रिष्टा उगने से पहले मुर्जा गया वो फिसे उग रहा है उगने दो काट डालता हूँ मैं आखर किस मर्ज किरवा हूँ चिंता मत कर बेटी तेरे लिए हम सब मौजुद है ना सुबा बिल के पास तुछ पर चिलाने वाला कौन था जानती है तेरा मंगेतर मंगेतर हाँ उस मनुर्ज जादत का लपड़ा ना होता तो तुम दोनों की शादी हो गई होती है और मैं अपने पड़पोते के साथ खेलती होती है लेकिन अभी कुछ नहीं पिगड़ा है माडी सुनीत और आपके रंजीत की अभी शादी करा सकती है अपने पड़पोते क के बारे में सोचना छोड़ दीजे दादी मां आज तक मुझे पता नहीं था के मेरी भावी इतनी सुन्दर है उस पत्तर दिल हिटलर को मों बनाने के कावलिया तिरफ हमारी भावी में ही तो है है न कालिया साब को दूद मत पिलाओ कहने वाले बड़े बाबू को बंभर मे दुश्मन बनके इस कावल में आये थे दामार बनके इस कावल से जाएंगे वो अपनी शादी के बहाने हमें यहां लिया आई तुम इनकी शादी करवा रही हो लगता है दोनों खंदानों को मिलाने के लिए आई हुई देवी हो तुम यह ब्या होने तर सुनीता कावन है य चलेगा मैं पीछे आट जाता हूं पहले आप जाए रुकिये मैं पीछे जाती हूं पहले आप जाए नहीं आप नहीं तुम पहले आपको जाने ठीक है मेरा पीछे जाना आपको पसंद नहीं आपता पीछे जाना मुझे पसंद नहीं तो पीछे जाए बागेर यह नहर कैसे पार कर पाएंगे दोनों को एक दूसरी पर वाकई भरोसा है तो पीछे जाए बिना दोनों आगे बढ़ सकते हैं यहाथ पकड़िये हुआ लगाइ कि इस तरह क्या देख रही हो मैंने पहले तुम्हें गमार समझा था अब जान गया कि तुम अकलमांद हो यहां कैसे रहना हो कुछ पूछने आई हो पूछो वह साप का अबिल में तुड़वाने बार था लेकिन तुम्हारी लिए छोड़ती है तुम कभी भी आद सकती हो कि इस रोगी हो यह कुछ सांप कांटे बाला था जालो आ एक कि अधार ने कहा है जिलो देखो तो यहां था से खेल रहा है बस पर चमश आप कर का कर बादा हो सकता है पेटी देवी ऐसा मालूम परता है के दूला दूलन्ग दोनों चेश से उगाए है यह बंधन कभी नहीं तूटेगा इनको मिलानी के लिए ही नाग देवी भूलोक में आई है इन दोनों की शादी हुई तो नाग देवी को सोने का फन बना कर चड़ाऊंगी मन के मिलंग में कितना आनंद है मनुश्य की जीवन में वोक्षा कितना सुन्दर होता है जब तो अपने में एक दूसरी को चाहते हैं प्रेम करते हैं देवी बहुत खुश लग रही हो क्योंकि पर भाईया ने तुम्हारी सुनिता को पसंद कर लिया इसलिए हाँ विजय अच्छा ये बताओ तुम दोनों रिष्टदार हो या सहीली है कहने के लिए तो सहीली है पर असल में है मेरी सिमितारी अच्छा उनकी छोड़ो हम लोग अपनी बात आते हैं देवी मैं तुम्हें अपने मनमंदिर में बसाना चाहता हूँ क्योंकि मैं तुम्हें अपने दिलो जान से प्यार करता हूँ देवी धेरो मैं कुछ पुछ रहा हूँ तुम विजया जवाब दिये चली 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 हो बोलो ना मैं तुम्हें पसंदू कि नहीं हाँ तो पूरी साहब ये देवी इस विरान जगह मैं अकेली क्यों ना रही हो बस ऐसे ही ये जगह खतर नाक है जली से बाहर आजाओ चलो ठीक है हाँ तो पूरी साब मैं कह रहा था कि विजय बाहर आजाओ वाँ परे बोलो हिटना चला गया अचा तु मेरी बात रहा जवाब देवी तु मुझसे प्यार करते है नहीं कदीवा विजय अंदर जाओ विजय तुम दूपो अरे दूपो ना अगर दिखाई दे तो कहना मैं मंदिर में हूँ ठीक है दादी मां आप यहाँ है आप तो कहां कहां नहीं डूनदा चलिए पूज़ा करता हमें हो गया है मैं भी तुझे ही डून रही थी कितनी जेर नहीं हो तो तरा दुक्ता लगज़ेगा ज़ली आओ वहां भी दे दे यहां भी दे यहां भी देवी यह उपर कसे पहुंचबे चाओ देख़ा हो Wow यहां तो देवी ने डूपकर लगाए ती कैसे आगया मैंने को उस करफ ब बान कि लगा थी तुम यहां मेरे बाल पर कार खिके लाग थीए ? जल्परी बन गई होगी, लेकिन तुम यहां दुख्टी के साथ क्या कर रहे हो? अल्बाइब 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 समझ में नहीं आता, दुख्टी तो यहां लगाई थी, पर वो उपर कैसे कॉच्छे? देवी नहीं यहां दुख्टी लगाई थी, तो कहां जायव हो गई, शाहिद दुख्टी मिल जाए नहीं आहाँ देवी मुझे मिल गई प्याक्ट जुरत मिल गई लोटा को भूगया आपे तेरे लोटे के अल्बाइब अरे खक्टू, अरे गज्टे जुख्मर्ण काटूने, काटूने मालने काटूने काटूने, काटूने आज्याबू डादी मा डादी मा विजया दादी मा काटूने आपका हर लोटाने के लिए यह लेजिए यह हर मेरा नहीं है आपका है काट्वी पीना चाहता था आपने सुबसे काट्वी नहीं दी पीने के लिए सोचा तो था या नहीं मैं बना के लाओं आग क्यों तकलिफ करती हैं वो जी पत्तों को इंसान नहीं खाया करते ये ले लीजे अच्छी है? बहुत अच्छी है आपने तो पिया ही नहीं अब बहुत अच्छी है इसमें चीनी कम है ना? काफी में कम चीनी ही मुझे बसना है अगर आप तो चाए पी रहे हैं ये क्या जुकाम हो गया आपको? कल खेत के पानी में गिर गया था ना अपसे जुकाम हो गया अरे आपके बगीची से ही इसके दवा बन सकती है थैंक्स जी बाबरे सब लोग एक गंड़े तक नाए तो अच्छा होगा सारा दिन नाए तो और भी अच्छा होगा अरे तुम लोग ने बड़े बाबु को देखा चेक पे दर्स्तकत लेना अबे बड़े बाबु की बच्चे अगर बढ़िया सी जल रहा है लीजिए गहरी सास लीजिए बहत हो पाबरे सास पूर रही है मुझसे नहीं होगा जैसा मैं दिखाती हूँ वैसे ही कीजिए ठीक है अगर चाहँ लोगों को पता चल लेनी तो दिन्या को क्या मुद दिखाएगी इसका क्या होगा भगवान घर आई भोली भाली लड़की पर मौका मिलते ही तिन दिहारे आपने चादर और आजी भाया उनका क्या वो तो आदमी है तुम तो लड़की हो तुमने ऐसा क्यों होने दिया मैं आप से नहीं पोच रही हूं अब तुम्हारा क्या होगा सोचा था पिसल कर कीचर में गिultur पाथ कृप यह नहीं सोचा था इस कीचर पर कीचर उचा लेंगे है राम मैंने भी नहीं सोचा कि एगर का बड़ा लड़का शादी लाइख जैवन भोली वाली लड़की को तबाख कर डालेगा कली मासुम लड़की कुछ कर बैठे तो मैं अपनी जिन्दगी के बागी के सत्तर साल कैसे जी पाऊंगी इसे कौन शादी करेगा कौन करेगा वहरा माची चिप होजा देखो सुनने था मुझे पसंद है उसका मन मुझे पसंद है अगर उससे अतराज नहों तो मैं उससे शादी करने के लिए तेयार हूँ जुम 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 कि दूफों को सवार दो सवक बसंकि धन्दी हभाओं मेरे वईया कि शादि ना चोगा हो प्यार का मासम आ गया रंग मस्ती का चा गया मासम आ गया रंग मस्ती का चा गया जुम तक जुम तक जुम तक जुम लैंस मन तेरा चंजल है बलतों में हल चल है दिल में बेता भी है इसलिए तो कागल है तेरे लिए मेरा दिल थोड़ा थोड़ा धायल है छोड़ो छोड़ो ये बाती हर पल क्यों बेतल है जाकिनी थी बेजली जमके अंग रंगों में दील गदन में पंछी बनके ओरे जाओ ने प्यार का मासम आ गया रंग मस्ती का चा गया लड़के वालों का हप है जो जाहे वो मांगे हाँ खुशी खुशी रेदूंगी ले इन हद में मांगे दुल हिका मैं भाई हूँ मेरा धान भी रखना दुल हन है लाखोरी चंदंती तौली लाना है टिक भटल भोला उनगा एक देरे लीयर आभी का मनदत कैवादा है चलो बैखरे एक आर का मोसम आगया, रंग मस्दे का च्छा गया चमपा चमेली की कलियों से तुम दुलहन की दुल्फों को सावार दो सावन के बासम की खंडी हवाओं में भया की शादिया ना चोगाओ देवी, मेरा नाग लोग सिर्फ इशकार करवाखे तु यहाँ मनुश्यों के साथ आनद भग्न हो रही है मेरे जीवन को अंधिकार में करवाने वाली तुझे और मुझे दड़ देने वाले तेरे पिता उस नाग राज को मैं कराप मिने छोड़ूँगा देखो दन्र, नाग लोग में जो अपराज तुम ने किया है उसके लिए शमा माँखो, नाव राज तुमें शमा करेंगे अब भी यदि तुम मन से प्राश्चित नहीं करोगे तो पाताल के अंधकार में भी तुमें शांती राब नहीं हो मैं क्यों प्राश्चित करूँगा तुझे और नाग राज को प्राश्चित करने पर फिश्च करूँगा यह सत्य है कि तुम भाई पार मुझसे बच गई है इस समय में दश्च हो, तुझका ने योग के नहीं हो फरंत, समय आएगा और उस छड़ मेरे हाथों तेरा अंत होगा अवस्य होगा बेटा रंजीत, अपने हाथों से मेरी होने वाली बहूर को मम्नी का दोड़ा दे दे तेरी जिये, मड़ा वाभू, तेरी जिये ठेरिये, अपने फरिवार के बारे में कुछ बताना है अभी क्यों बटी, शादी के बाद बहुत मौका मिलेगा फुर्सों से बात कर लेना चलो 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 वो बात अभी तो सिर्फ एक मन का बोच है अभी नहीं बताई, तो कल सर का बोच बन जाएगी वेरी गुड, जो भी बताना चाहती हो, साफ सा बताओ तुम रुको, बलो आपके पिता के दोस्त, रंधीर जेन की बेटी हूँ मैं शादी से पहले ये बताना जरूरी है कि मेरे पिता निर्दोश थे, जोटा इल्जाम लागाय था उन पर अगर आपको अभी में ये बातों पर विश्वास ना हो तो आपका जो भी फैसला है, मैं कबूल कर लूँगी देखो बाबुजी, इसके पिता ने तुम्हारे पिता के साथ चार सो भी सी की होगी इसकी फैमिली और तुम्हारी फैमिली के बीच लाखों, लाखों जगडे हुए होंगे मन में इसका दाफ चुपा के इस भूली भली लड़की की जिंदगी तबाह करने के इरादे से ही यह मगनी का नाट किया जा रहा है यह छोडी बच्ची है, नाधान है, समझ नहीं सके बगर बड़ा होने के नादे इसका नक्वाला होने के नादे यह शारी मुझे मन्जूर नहीं, अब सिर्फ शारी ही नहीं कोई भी शुपकारिया मुझे अच्छा नहीं लगता कहीं किसी का भला होता है तो सुनते ही मेरे पेट में जलन शुरू हो जा दिये कले जहाद में आ जाता है आकर इन सब लफड़ों की जड़ काउन है मैं हूँ है अर्य कमीने कुद्ते लुचे लफंगे तु जानता है तेरे बाप और इसके बाप को लड़ाने वाला कौन था मैं था या जा ने रख इसका आपने भाई से प्याहा करवा के ये जायदार हड़पने की सोची थी हमने इतने में तुम लोग आकपके सुनीता की जायदा धरपने के बाद किसी भी सूरत में दो चार रोज मौद मस्ती करके उसे मार डालूंगा सोचा था आपको इतना सब होने के बाद अगर आपको ये शादी मंजूर है तो भी हमें मंजूर नहीं शाट अप तू कौन होता है मंजूरी देने वाला तुमर को बेटा अरे बदमाज धोके बास तुने जो कुछ भी किया उसके लिए तिरे टुग्रे-टुग्रे करने चाहिए फर्म दफाव हो जाए यहां से हम लोग यहां से क्यो जाए ये घर हमारा है बेटी हमारी है तुमरो की जाओ तुमर को छोटे बाबू इन्लों को म है रिष्टा जोड़े तो जोड़े शादी करे तो करे हमें क्या लेना देना महुरत का समय भीत रहा है उसे शागुन दे दिजिए अग्मी की सक्षी में बंधन बनता है तुमको मिले सारी खुशिया ताजन की छाया में सौफा की तेरा जख्या है लेके बले आओ देवी का आशिश तुमको मिला है देवी का आशिश तुमको मिला है मंत्रों से पूझे दे ये वर्माला मैं लोगा जलाओ दनुमत दरों दे अग्डवायो हो जोड़ाई कुझे है जारों दिजों में बंधन की जितों को गाओ जोड़ाई कुझे है जारों दिजों में बंधन की जितों को गाओ पर्माद तरे भर्मादों के वर्मादों के वर्मादे आपा आशको जोती के वही के खुशियां आशको जोती दे वही के खुशियां अज़तो अज़ते टे में एको शिया अज़तो अज़ते टे में एको शिया देवी उस दिन अन्य नाग के नियाओं के साथ वापस के नहीं आई उस दिन सब सख्यों के संग मेरे नाग लोग ना लोटने का एक कारण था पिता श्री चंदर वहन के अफसर का लाब उठाके दन्त्री ने मुझे चराकर भस्म करने के लिए अगनी बनका आक्रमन किया मेरी रक्षा के प्रयत्न में एक निर्दोष कन्या के पिता की मृत्य हो गई उस अभागन के रिष्टेदार उसे पुरा भला क्याने लगे उसके पश्चात उन लोगों ने उस पर खोर अत्याचार किया मेरे कारण अनाथ होने वाली उस कन्या को उसके कुछ मित्रों के साहता से उसके मंगेतर के संगुस्त का विवा करवाने के उदेश से ही नाक लोग के नियमों के विरुद मैंने ये कारी किया इसमें मेरा अपना कोई स्वार्थ नहीं है पिताश्री आज के दिन सुनीदा का विवा हो गया मेरा उदेश है पूरा हुआ मैं आत्याधिक प्रसन्न हूं पिताश्री पर हुपकात का कारी नियम के विरुद नहीं होता हुत्री, तुम्हारा अधेश्य पूरा हो गया, चलो चलते हैं नाग राच, यह उपको तोड़ने वाले दिवीद को वापस नाग लोग में आने का तुम निमंतर दे रहे हो, इसके लिए एक नीती मेरे लिए दूसरे नीती, क्या यह नियम चलता है नाग लोग में? मेरा चरित रच्छा नहीं एक शुत्र शक्तियों की वास्ता कर रहा हूँ, अपने लोग के नियमों को तोड़ रहा हूँ, देवी के नारोपों को बान कर, मरत भारे लोग में रहने के योग के नहीं हो गयकर, मुझे सदेव के लिए तुमने अंधिकार में धकेल के तंड क तुम नहीं देते बोलो, इसे भी पाताल में धकेल दो, वहाँ इसे दासी बना के रखूंगा मैं, तुम्हारे नयाय का कोई पर्याय नहीं नागराच, तुमने पक्षभात करके अपनी पुत्री के अपराद को महन बना दिया, इतने दिनों देवी से प्रतिशोद लेने का पहत करके पराजित हुआ हूँ मैं, अब सर्वश्रेश आउसर प्राप्त हुआ है, संभाव है मैं इस देवी को दंड न दे सकूँ, परंत उसके हरते को अबस्य चोट पहँचाऊंगा, जिसकी सुरक्षा करके ये प्रसन हो रही है, जिसकी रशा को महान बताते तुम समर् उस सुनीता के जीवन को दूबर कर दूँगा, उसके जीवन को इस देवी के नेत्रों के आशु बना के बहाओंगा, देख लेना जबतात मैं जीवी थू, सुनीता के जीवन पर तेरी चाया भी नहीं पढ़ने दूँगी दुष्ट आहा, तुम यदि नाग लोग रोट गई तो यहाँ उसके लिए कोई नहीं है, यह भूल गई उसके रक्षा कौन खानेगा बोलो, उससे जलाकर पस्व करके उसकी मृत्यु के समाचार को सारी प्रमार में पहुँचा दूँगा उस धरी से पित्री भी फट जाएगी, नागराज उसे सुनकर तुम भी कम पित्रो उठोगे सुनीता के जीवन को असानी यादनाओं के तौरा मैं नरग बनादूँगा ये देवी ही नहीं, तुम या तीन करोड देवी देवताभी मेरा कुछ नहीं भीकार पाओगे नागराज इस भायंकर परिस्तिती में मैं यदि आपकी संगाई तो सुनीता जीवित नहीं रहेगी, उसकी रक्षा करने होगी इसलिए कुछ और दिन यहां रहने की मुझे अनुमत ही देजिए दंत्र की ओर से सुनीता को पौर्ण सुरक्षा प्राथ होने के तत पश्चाथ, मैं यहां नहीं रहूंगी कृपा करके मेरी बात मानिए ठीक है देवी, सुनीता जब अपने पहले पुत्र को जन्म देगी, उसके पश्चाथ उसका कश्च दूर हो जाएगा उस शिशू के जन्म नक्षत्र और राशी फल के प्रभाव से सुनीता का कोई कुछ नहीं बिगार पाएगा मैं अपनी आत्मशक्ति तुम्हें वर्दान में दे रहा हूँ ये वल एक ही बार तुम इसका उपयोग कर सकोगे हमारे नागलोग के नियम के विरुद तुम्हें एक अरसर दे रहा है उस बच्छे का जन्म होते ही सुनीता का दुख दूर होते ही तुम्हें वापस आना होगा प्रतेक्या से पराजितो कर सरपटेक्टर प्रत्यु प्राफ्ट करोगी तुम दोरों के मस्तक पर मैं रेखा भीजी है मिर्ट्यो रेखाओ प्रत्यु रेखाओ अरे बाबु रोगे वसका रंजीत अरे बस्कूं करें माजी अरे शादी रोकिये यह तुम्हें फेले फिक्निक पेर था और बच्छों की तर्षा शरीर हो जयात देखो वजे, पर तुम से मिली, कहानी सुनाकर घर में आई थी, कहानी सुनाकर ही तुम्हारे पीछ रही, उसी तरह मुझे कहानी मानकर भूलाने में ही सबकी भलाई है अरे अब तो कहानी बंद करो, मैंने तो अपनी शादी के लिए मंगल सुत्र का आटरपी दे दिया है मेरी शादी का मोरत निकले, यह मेरे बस में नहीं है अगर सच्पुछ वह शुब घड़ी आई, अगर मेरे नसीब में तुम हुए, तो तुम्हारे लाए मंगल सुत्र से नहीं मैं जो मंगल सुत्र लाऊंगे उससे हमारी शादी होगी पखोड़े बनाना आसान काम नहीं है, पता नहीं ही बचे कहा है, उनके आने तक फखोड़े ठंड़े हो जाएंगे आप फिकर मत कीजिए, पखोड़े इस प्लेट में दालिए, मैं उन्हें दे आता हूँ, उन्हें चुत्तक ने देदी झालिए, उन्हें देदी क्या हुआ देवी, कुछ नहीं, चता की ये सुनीता पर गेने भाला था तुम यहां क्यों आए हो, उसलिस फेलो ऐसी हुची चतान पर खड़े हो तो सिर्फ आगे ही नहीं, पीछे भी नजर अपनी चाहिए, उस तरफ जाए चुनीता चलो उस्ता चलो उस्ता चलो एई छोड़, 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 छोड़ वह अप्षय गुंधा उस गीत का तुम पर हमला करना और उसका चोंच मारना कहीं वो कोई बुरा साय तो नहीं, हो तो उसका सत्या नाश हो पेरे बचे सव सालता खुशी से जीए दीजे, मैं ले जाके पिकती हूँ संभाल कर बेटी, दूर गली के मोड़ पर फैंकना तेवी, यह देखो, एक बहुती बढ़िया एक्शन फिल्म के लिए तो टेकर स्प्लैक में बड़ी मुश्कल से लिगर आया हूँ, चलो मैं चलते मैं नहीं जलूँगी, मेरे यह रहना जरूरी है, सब्रदस्ती मत करो, महोल ठीक नहीं है विजे देवर्ची कितने प्यार से बुला रहे है, आप चुप क्यो है, हमिश्या दूसरों को ओड़ो देते हैं, आप ओड़ो दीजे न विजे, ये लो, नई गाड़ी की चाभी, आज रात तुम इससे फिल्म दिखाना ले जाओगे, चुप चाप बैकर फिल्म मत देखना, तुम दोनों को भविशे के बारें बातें करनी होंगी, और वो सारी बातें सुवह आकर मुझे बतानी भी होंगी, कल सुवह में तुम कर दो! बाब झाल यदंटके लाफ। जय जज हुआ झाल प्रप्रॉब वाल झाल झाल बाल झाल झाल हुँ हो अच्छूर कर दो तो हो हो ही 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 आ तो ह Π podob है रिच्वु अरे तू है तंच निजा यहाँ से बोलाना मुझे परिशान मत कर मेरे बादे में नहीं जाती है मैं दोस्तों के लिए दोस्तों के लिए तूस्त पन हूँ अकला गई ना हाहा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि तुमको मुझे प्यार नहीं है कि तुम्हारे अंदर कुछ बेचैनी है खबराहट है परिशानी है इस तरह पेश आती हो जैसे के तुम्हारे कदम खदम पर खत्रा है मौत है क्या वज़ेश की बताओ इतनी राक है इस पारिश में तुम कहां गई थी यह सब सोचके तुम पर श्रक करने की वज़े से मैं यह सब नहीं कुछ रहूं के लिए बल्कि एक दोस्त की हैसियत से तुम्हारी मदब करने के लिए पूछ रहूं को अब तो जूद बोले बेना मुझे सच बतादो विज़े तुम्हारा साथ मेरे लिए बहुत अनमोल है अगर इस दुनिया में मेरा अपना कोई है जिस पर मैं भरोसा करती हूं पूरे मन से प्यार करती हूं तो हो तुम हो हुआ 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 है क्या लगती हो हमारी पलपल बढ़ती जाए क्यों मेरी पे परारी पर भूंजती हुई प्यारी इंदन की ये किलिकारी कह प्यार कर लो दीवानी तुम हो करिकारी दिन से पूछो तरा प्यार से क्या लगती हो तुमारी दिश्टा हमारा है क्या बता क्यों आँखे लडा में है प्यारी की हमारी आप्रेमत के पुझारी जिस दिन से देखा जाना तुम से दिलो चाहरी तुम मेरी बोलो कौन हो क्या लगती हो हमारी दिन से पूछो दरा प्यार से क्या लगती हो तुमारी बर्फिल अप्तन है रंगीला मन है सांसे अगरंधे तेरी ये चलवा है चाहत का तेरी मुहबत तुपर है चान ले ओई जुल्फे घटाए है चंचला दाए है आखे लिवन की तेरी दिल तेरा दिवान है केता जमाना है ये विदि मान ले तो प्यार में रूब गय गया हमसा कोई तिल वाला मैं हो तेरी दिल जानी मैं हो तेरी मदबाला गाए दिल का कोई तरा ना आ जाओ जाने जाओ मेरी बुलो को मुह क्या लगती हूँ हमारी इसे तुछा तरा क्या रिसे क्या लगती हूँ तुमारी बुलो क्यास दिल करते हूँ छो आज पाइ दुछा तरा क्या रिस तुमारा तुझका जो पाया है देजे खोलाया है जिन्दजी का हर गम अरे पिछ देंगे मरके ना तुझसे कभी भी मुझको है तेरी खसम कर दो मैं तेरी थी कर दे मैं तेरी रहाती है मेरे सलम अरे लूंगा मैं तेरे लिए इस जहां में या निजया साथो जनम मैं तेरा रस्ता हो और तुम मेरा राही लेके मैं आऊंगा तेरे खर शहराई मुझको भर ले बागा पे बागा उसे दर्थ जाबारी तूटे ना ये जीवन का बंधन पुछा कर ले हाँ अंदे से कुछ जरा क्या आजी से क्या लगती हो तुमारी अलपल बढ़ती जाएं क्यों मेरी बेकरारी क्या प्यार कर लो दिवानी तुम्हों कर लेकरारी देवी, देवी, बिडे, देवी, क्या हुआ? सपना, बयानक सपना देखा सपना? जैसे तुम किसी गहरी खाई में गिर रही हो और मुझसे दूर होती चली जा रही हो कितना भयानक सपना था वह जो हमारी पहुंच के बाहर होता है जिसे हम हासल नहीं कर सकते, वही सपना है विजय सपनों की दुनिया में इस तरह खो जाने के बजाए उन्हें भुलाक कर सचाई का सामना करना ही बैतर है देवी, तुन्हें एक बास परण कराने आए हैं भूल गई हो क्या? कल ना पूर्णिमा है शिव जी का देव्य लिंग भूगर्ब से उदेथ होने वारा है इस पूर्णिमा को वो सर्वेश्वर की पूजा हेतु करोडों बिलपत्रों से तर्चना करने की आग्या दी है नाकरचने किन्तु यदि आग्या का पल्य न हुआ तो नागलों का सबनाश हो जाएगा जाती हो ना देवी सब कुछ परमेश्वर पर चोगर चलो ना देवी दादी मा काम से मेरी सहेली आई है मुझे उनके साथ जाना होगा जरूरी काम आपड़ा है मैं जा सकती हूँ तुम जाओ या मत जाओ बोलने के लिए तुम पर हमारा कोई भी हक नहीं है बिटी तुम अगर हमारी बहु होती तो हमसे इजाज़त लेनी या तुमें इजाज़त देने का सवाल उठता इतने दिन बीट कर फिर भी तुम्हारी शादी तुम्हारे मौसम उसी सब अभी तक हमारे लिए एक पहेली है मगर उसे हमें कोई मतलब नहीं तुम इस घर की बहु बनो वही काफी है सुना है सबका भागय वो विधाता लिगता है पर मेरा भागय तो विधाता भी नहीं जानता तुम मैं क्या बदाऊंगी चलती हूं माजी माजी है कौन है तु छोटा बच्चा हो मैं वो तो पता चलता है लेकिन तू है कौन तू चुप रहे तेरा नाम क्या है बिटा जब मैं अपनी मा के पेट में था तब ही मेरा बाप मर गया मेरा नाम रखने से पहले ही मेरी मा भी मर गई दस दिन में एक बार भी मुझे रोटी नहीं मिली आपका घर अच्छा है आपके घर में सब अच्छे हैं यह सुनकर मैं यहां काम मागने आया हूँ आप जो काम देगे मैं करूँगा मुझे पगर वगदर कुछ नहीं जी है तू क्या काम करेगा यह ले दस रुपे ले और यहां से चलता बन भीकी मांगने होती तो बाहर सड़क पर मांगने नहीं आता चोटा बक्चा है बेचारा हमारे घर के चोटे मोटे काम कर लए्गा उससे रहने दीजे न हम तो रहने मेंगे पर तेरा पती माने तब न यह चल्चा भई किसली मिटिंग हो रही है का लिखा हर लोँ की तलाश आपको भी चिलाते हैं कभी गुस्चागते हैं लेकिन उसके वजह आपने ही साब उसकी वजह है यहां का माहूल सब आप कितने हैंसम हैं पता है आपको आपकी बगल में खड़े होने के वज़ए से यह आपकी बतनी इतनी सुन्दा दिखती है आप आप जोड़ी है तान जी को प्यारी थी कि लेहरी आपकी कि लेहरी मैं हूँ आप जब पुल बादने के मैं भी आपके मतलब करूँगा साब मैं वादा करता हूं साब साब मेर पने करके मुझे कोई काम दीजे ना साब ठीक ठीक बाते बंगरो काम पर लग जाओ लेकिन इमान दा इसे कोई काम करने के लिए हुआ है काले को रहे तु जो काम हाथ और पैट से करता है कोई काम करने के जरूत नहीं तुझे करूंगा तो फिर मैं कौन सा काम करूंगा तुछ नहीं करना अब यहां सबकी देखवाल मैं ही करूंगा करना करूंगा तुझे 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 करूंग झाल झाल ना बादल घिरे ना बारिश हुई और आधी भी नहीं तुफान भी नहीं तुई बिजली कहां से गिरी गनी मत है मालकिन को कुछ नहीं हुआ पेड़ जल कर राख हो गया किसमत वाली है मेरे मन में चैन नहीं है लगता है सारे घर को किसी बुरे साय ने घिर लिया बेटी चलो हम दोनों ओजा के पास चलते हैं कोई ताविज बनवा लेते हैं दादी मा बिजली तो कहीं भी गिर सकती है आज हमारे घर में गिरी है सो हमारा डर्ना स्वाभाविक है इससे कुछ नहीं होगा घबराये नहीं तो फिर तू चलका लिया मंदिर जाएंगे और देवी मा को प हलो कौन सुनीता हां मैं सुनीता बोल रहे हैं शाम को चलगी आएंगे ना सुनीता तुम दोनों पति-पत्नी को देखकर सारी दुनिया चलती होगी लगता है मेरी नजर लग जाएगी इसलिए एक बाबा की पाज आकर ये आवीज बना कर लाए हूं वह बहुते चम्मतकारी बाबा है मेरी नाग देवी क्या होते हुए इस आवीज की क्या जरूरत ह समझले से नाग देवी नहीं दिया है जब तक मैं नहीं कहती तब तक तुम्हें से नहीं निकालोगी हुँ हुँ एए उठ उठ जाओ जैसा मैं कहूंगा वैसा तुम करोगी करना होगा अब तुम जाँके सुनिता के बाए हाथ में जो तावीज है उसे उतार दो जाओ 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 हर जाओ जाओ को जो भी मेरे फंड के नीचे हैं, जिनकी रक्षा करना मेरा उत्तर दाईत्व है, उनका तो कुछ नहीं विगार सकता कब तक तो उसकी रक्षा करेगी देवी, छुद्र शक्तियों की सहाय दालूँगा तो मुझसे कौन जीतेगा जिन लोगों की मन को जीत के तुन्हें इस घर में प्रवेश किया है, उनी से तुझे भख्के मर्वा के बाहर निकल दूगी देख लेना एए, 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 ए, एए तेरा सत्याराशो एए, कौन हो तुम? बारा महीना कोक में रखे, दस दिन तक डर्द सैके, आई उरो के मैंने हिसना लायक तिंगू को पैदा किया है हेई, ये क्या पागल पन्न है, साब साब बता इस बदमा से, बनारस के मेरे में पूरी सब्जी बेचने को कहा तो, पिठाई वाली कपलू पकड़के उसके साथ भाग गया था कल रात को हमारे कुल्देवता ने सप्टे में आके बताए था कि आपके घर में है, तो भागी भागी आई जब ये नाशपीड़ा पैदा हुआ तो जंगल में आग लगनेशे छे गाउं जलगे, समंदर में आग लगके गाउं बनगे, गाउं समंदर बनगे, सफेद को में एक काला अंदा दिया, आधी रात को लोमडियां उतकर, आकास के सारे शितारों को चाच के निकल गई ये मनुस जिस घर में भी एक बार कदम लगता है, उस घर का सरवनास हो जाता है, क्यों रे, हमसे जूट बोजा था न कि तेरे माबाप मर गए, सुनो, अब उस सही साब पूछने ही क्या जरूरत है, ऐसे छोगरों घर में गुछने देना ही पाप है, सुन, अपने बेटे को क्या कहा था मैं तेरा चेला हूँ, इस सारों से काम करेगा, क्यों, इस सारों से, यो रे टिंगो के बच्ते मुझे मुझे मुकाबलता है तू, मुझे घर से निकालने का प्लान बनाता है, गणी मते देवी ने तेरे बारे में सब कुछ बता दिय, भर्ना मुझे सड़क मे आपकी बार तुझे यूही छोड़ देता हूं आएंदा कभी यहां आसपास भी दिखाई दिया तुझे सुखी मचली की तरह भून के पापड की तरह चबा के खा जाओंगा वो टिंगु कहां गया रहे क्या उसका बाप है रहे तु अरे बाप मुझे ठर लग रहा है मुझे पारे ये बलन से गूरता क्या है थोगा सो देख बचसूरत बंदर की अउलाद अच्छी बात है क्या हो आपकी क्या हुआ अच्छी आने लगे घर में बेटा वी जाए क्या हुआ भापी हमारे घर में पहले से इक बंदर है अब उसे के लिए कोई ज़गा नहीं आरे जाना यह क्या बंदर को फोन करो वो इसे ले जाके जूम में डाल देंगे क्या हुआ बेटी क्या हुआ बेटी तुझी क्या हुआ पीजे जल्दी डाक्टर को फोन कर सुनीता सबसे अच्छा ये नारे के जीवन में मेरा भी नाचे मुन भावे के खुशियों में बरसेगा आनंद भी जब हो गया मुना मेरा रोशन करे दादाजी को पड़ा हो के पोता मेरा हर दिन दीते उत्सब जैसा मस्तियों भगा घर में आया दिन ये सुहाना खुशियों भगा राम जी की क्रपा होई गोद सुहागन की फड़गई जाबित के जीवन में पसंत हो भया की आँखों में आनंद हो नाचोंगा काऊंगा ने से बबुआ के सुहागत में पल के विचाओंगा मैं लाम चीकी करफा पुई, दोधी सुखागन की फर गई लाम चीकी करफा पुई, दोधा सुखागन की फर गई लेवेग, तू विजैने कहीं होगी सुनिता मा बन रही है सेलिए तू प्रसंदाए भौश शिशु कमचेगा नही बचने नहीं दूंगा तुझे पराजित करूगा, करके ही रहूँगा ओम ख्रीम अश्मत दुदफ प्रया शुट्र केंकर परीपा लिका साका शक्ति कपाव लिका पन्न हो जा आज़ दुष्ट शक्तियों का पूजने वारे इस गंद्र की पुखार सुले उतार को नहीं जाते सुले शुट्र देवताओं की पूजाखा तीने लोगों में प्रचार करके दंड़ पाने वाला ये गंद्र अपने प्राज शक्ति की फरी चड़ाना आए देले जो की पलिए शक्ति की बाज़ान दे और कि में RequAKE ड बाज़ी की बाज़ल किसलिए किसलिए मुझे बुलाया है बोलो किसे हाली पहुचानी है तुभे क्या बच्दान दूँ ना का यदि मेरी इच्छापुरी कड़ी है तो देवी को मेरे बार का बंटक बंडे से रोकना होगा उसकी दिर्वे शक्ति को शुक्तर शक्ति से रोकना होगा देव वंच में जनम लेने वाली उस देवी से प्रतिद्वन्द इतना साहारन कारी नहीं है तुमने अपने रक्त से मेरा विशेक कर अपने प्रानों का नेवेतर पीद कर मुझे और रूप से प्रिप्त किया है इस कर्न ये धागा अपनी संपूर्ण शक्ति का उप्योग करके अपनी छुद्रमाया के प्रभाव से उस देवी को केवल पाक्षणों के लिए श्र रिख नियुक्त भाज। केवत पाक्षण के लिए देवी कुछ शक्ते हीन कर देतो उस समय के अंतरान में उसे पराजिर्फ कर दूंगा ये क्या? अम्रेस टैबर्स क्यों नहीं क्या है? नाखुन क्यों काट रही हो? रोज दोर टैबर आने से बच्चा तंदर उस रता है बोला थाना? आपके बहुत बड़े डॉक्टर हैं? देखिये मैडम, धर्म पतनी जब एगनेंट हो, तो हस्बंट डॉक्टर बनना ही पड़ता, ऐसा दॉक्तर बुद्धुराम ने कहा है अब भी आपके तरह कोई बीपी पेशेंट होगा? यह क्या से? बीपी बढ़ गया है आपकी चीखें सुनकर, मुझे छोड़ी जीए, वीट सुनिता, बीपी तो चेक करने दो नहीं, नहीं, मुझे क्या हो? क्या है बच्चा मर गया है, ओप्रेशन करके मा की जान बच्चा हैं, तो आपका नसीब है समझ लीजिए, नर्स फॉर्म लेकर आएगी, उस पे आप साइन कर देना, तीन बज़ा ओप्रेशन है सुनीता का कोई कुछ नहीं बिगार पाये, मैं अपनी आत्म शक्ति तुहें वर्बान में दे रहा हूँ सिस्टर, चल्दी आपरेशन से यारी करो लड़का हुआ है बाबु जी बालक का नाम क्या रखने वाले हैं? इसके दादा जी का नाम रखेंगे विरेंदर सिंह ठाकूर जी वही ये नाम चावल पे लिखिए विरेंदर सिंह ठाके बाबु जी नाम करन के बाद पंच्छतान करने की प्रथा है करवाओं हम् ओम गोदानम गोदानम ओम भूदानम भूदानम ओम स्वर्नदानम स्वर्नदानम ओम वस्त्रदानम वस्त्रदानम ओम आयूदानम तानम देवी सुनीता का शिशु होते ही उसके जीवन के कश्ट दूर हो जाएंगे वो नागराज की फबिश्य मार्याज सत्य होकर अब इस शिशु को नाम करण हो रहा है इस बात से प्रसंद हो तो शिशु को मार दिया था किन्तो अपने पिता की आत्मशक्ति से तुमने उसे पुनाजीवित कर दिया है न कटाब नहीं छोड़ूँगा तो विजय नहीं होगी तुझे पराजित करूँगा देवी धागा का वालिक को त्रक्त करके तुम्हें पाकशण के लिए बंदी बना लिया था तुम्हारे पाकशण तक शक्तिहीन होने के कारण उस मृतक शिशु के शरीर में एक बार पुना जीवन डालने में तुम्हारा पाकशण का समय नट्च हुआ है तेवी इस कारण शुब राशिन में जन्म लेने वाले उस बच्चे का अशुब राशि में जन्म हुआ है उसके क्रह चंड के भाग्ए के सभी रहे उल्टे ये मेरी खीची हुई मृत्यु रेखा है उसकी मृत्य को तुम तो क्या वो विधाता भी बदल नहीं सकता कदाव भी नहीं बच्चा मर गया तो सुनीत आप गवर बच्चा हो सकता है यदि पत्ती मर गया यदि सुहाग ही मिट गया तो वो ही नर्की आता है स्त्री के लिए उसे देखकर तो खुट खुट कर विलाब करती रहेगी देवी विजय मेरी हुई है देवी पराजित हुई है हाँ मैं विजय हुआ देखिना सेनम बत्मन आंफं मिटवां वढ़ा है मंत्र ठीक से नहीं पढ़ रहे हैं आप दो समस्का αλλά भी मैं ठीक से पर रहा हुए अ घौकुराम देवी उम्र मेरी छोटी हो फिर भी मेरी जीवन में आज तक जो भी शुपकार्य हुआ वो तुम्हारी वज़े से हुआ है इसलिए मेरे हाथों से ये सुहागन का जोड़ा लेकर मुझे सुभागेवत्य होने का आशिर्वा दो उसकी मेरे को तब गव्या वो विधाता भी बदर नहीं सकता सुनीता जब जाग जाये तो उसे बता देना कि मैं चलाग गया फिक है चलता हूं तादीमा पापा सानाय में बीस पचीज दिन लगेंगे विजे आवारों की तरह मत गुमना सुनीए तहां जा रहे है अरे डरती क्यों बताया था तो मैं भूल गई प्रोजेक्ट के काम से मुझे जाना है वहां काम धीमे चल रहा है देखने जा रहा हूं मत जाईए नजाने क्यों बहुत ही बुरे सपने देख रही हूं हफते दो हफते के बाद जा सकते हैं ना आज तक इस घर में एक यह औरत थी जो इन बाकरण को मानती थी लेकिन अब तो एक नहीं दो-दो हो गई है देखो नीन में जो सपने देखते हैं उन्हें जाते ही भूल जाना चाहिए नहीं तो जिन्देगी भी एक सपना बनके रह जाएगी मैं तो बड़ी भुल गई तुम आज रात को ही जाके मनत पुरी करो ऐसे बुरे सपने कभी नहीं आएंगे कर दो कर दो सुनिये ये कार्तिक पुर्णिमा की अंतिम रात है कहते हैं आज रात देविया मंदिर में प्रवास करती है आप सब बाहर जाईए द्वार बन करने है करेण देविया है जी दी इतने सारे दिपों से मंदिर को जग मगाने वाली अवश्य पुणिवत्ती होगी फाल फूल वकुमकुम से हमारा और इस मंदिर का अलंकार करने वाली सुहागन धन्य है इसी कारण जीवन भर सुहागन रहने और सदा सभागेवती रहने का आशिरवाद देती हूँ तका रहास्तु माते आपका अशिरवाद कैसे सभल होगा सुनीता के सुहाग को मिटाने के लिए उसके सर पर मृत्यू मंडरा रही है उसके पती शीकरे ही मृत्यू प्राफ्त करने वाले है तो इस अशिरवाद का क्या अर्थ हुआ माते सब कुछ अपने त्रिनेत्र से देख लिया है हमने तुमने जो बंधन जोड़ा है वो कभी नहीं तूटेगा विधाता भी इस विपत्ती को नहीं बदल सकता तो उसे कौन बचाएगा कोई भी यूग हो, काल चक्रत कितना भी चले त्रीक का जीवन दुख से व्यापत है ये संकट टेल सकता है इसे बचाना कठे नहीं लेकिन मार्ग है इसलिए उसे देर्ध सुमंगली होने का आशिरवात दिया है तथा वास्तू ऐसा है तो आपका वचन सत्य होगा सुनीता का सुमंगली रहने का मार क्या है पुझे पताये मते ये अखण सौभागय का वरत है हिमाले के शिखर पर जहां देवतागन प्रवास करते हैं तीनों लोगों की सुरुष्टी करने वाली मता पराश्च के विराजमान है वह जगन मता अम्रत वर्शिनी है करुना स्वरूपिनी है उसके जमक्ष नवरात्री के उन नव दिनों में नियम निश्ठा से ब्रह्मचरी रखके समय को भंग नगर के उस वरत का आचरन करना है बहां देवी कंगा में सनान करो गुफा में बरसने वाले हल्दी कुमकुम से आचना करो उसके पश्चा अंग प्रदक्षिना से होगा जिस समय वो जोती प्रकाशित होगी उसके पती के सर से संकटल जाएगा यदि व्रत की नियम निश्ठा में रुकावट आई यह नौ दिन के अंदर व्रत का पालन नहीं हुआ तो दीवी क्रोधित हो जाएगी शुपकार्य आशुप हो जाएगे ठीक है मैं ये व्रत मंगल सुत्र के पवित्र बंधन में बंदियो इस त्री ही रख सकती है घर से संबंद व्यक्ति ही व्रत रख सकता है नाग लोग से आई नाग कन्या हो तु तुम इस भो लोग में सुहागन कैसे बन सकती हो उस घर से तुम्हारा संबंद कैसे चुड़ेगा इस नवरात्री के नौ दिन कठिन मिश्ठा से लरिता साहस्तर नाम जब के देवी मां की आरधना करनी है इस रत की पूर्थी होने तक तुम घर से बाहर कदम नहीं रखोगी काम की भावना मन में ना आये इसलिए पती को भी पवित्र भावना से देखना होगा तुलसी की तरह पवित्र रहना होगा सावित्री की तरह अटल रहना होगा प्रत के पूरे होने तक यानि नौ दिनों तक ये नौ दिये कभी बुछने नहीं रहे यदि इसमें तुम सफलूई तो कोटी-कोटी जन्मों का सभागे तुम्हें इसी जन्म में प्राप्थ होगा सदा सुमंगली बनी रहोगी तुम्हारे सभी कष्ट हमेशा के लिए मिट जाएंगे एक सखी बहन से भी बढ़कर तुम्हेरी देखभाल कर रही हो आखर तुम्हारे मुझसे संबंध क्या है संबंध होगा सरूर होगा हम दोनों का संबंध होगा इस घर से मुझे रिष्टा चोड़ना होगा क्या बात है, मंदिर क्यों ले आई हो एक दिन मैंने एक बात कहिए थी कि मेरे लाए मंगल सुतर से ही हमारी शादी होगी ले आई हूँ हमारी शादी? इसी वक्त? अभी ये बात सब को बता कर अपनी शादी का मुरत निकलवाता हूँ मैं रुको बड़ो की मर्जी से महुरत निकलवाने या फिर शुग राशी देख के मंगल सुतर पहनाने का ये सामय नहीं है विजे बोलते हैं शादी दो दिलों का मिलन होता है बाकी तो सब रिवाज है वो तो ठीक है देवी, मेरा मतलब हमारे बजूर्गों से तो मैं तुम्हें दिल से प्यार करती हूँ इसलिए इससे लाई हूँ अगर तुम्हें इतराज नहीं तो इसे मेरे कले में बांध हो हादिक्टर्ण marathon अथिधक्रण उर्प्रे जगें दिल प्याल्पू year अगर तुम्हें उर्पा देवी, तुम हमारी शादी के लिए मान जाओगी, यह मैंने कभी नहीं सोजा। हम दो स्काछत के लिए योग सित्त के लिए अनंद साधना करो वहम को भूल जाओ तुम विवत्तियों से ना डरो समर्थवार तुम बनो, विशार नाग देवी भी वरों को मांगने चली जो शुबह शिक्र की जिये वेद मंत्र है यही, भुखार विंद परसदेव कोटी सूर्य दिप्ति हो हर एक बल है बढ़ रही इन विश्म में अशांति क्यों, धर्म कर्म नश्ट होके हो रही है प्रांति क्यों मिशेल नाग खास भी प्रभाव नश्ट करना है, समस्त दुष्ट शक्तियों का सूर्य अस्द करना है मिशेल अस्द करना है जाद दिन खवानी मंत्र भावना से जब करो, महां कठोर व्रत करो, आप नश्ट करना है जाटना के बल्ज तुम तब अश्यावे सपल करो, वहां को दिल है जर्प उसके दर्पकात मत करो जाद देवी मां को तुम प्रजन भक्ति से करो, सारी सित्र करनी है महेश्वरी का तब करो विधी का जो विधान है उसी को ही बदलना है अधर्म से जो युद्ध है विजी तो उसको करना है जेवी के अगनी कूंड में दुरात्म भत्म करनी है पवित शक्ति भक्ति से बचन की पूर्ति करनी है यह तु क्या बोल रहा है तुम दोनों ने अगर शारी की तो सबसे पहले खुश होने वाली मैं हूँ हज से ज्यादा प्यार पनी की वज़े से मेरी शारी हो गई मंगल सुस्तर पहना दिया कह रहा है लगता है तु पागल हो गया है मैं पागल नहीं हूं दादिमा यह सब एकदम सच है ऐसा है तो देवी को मेरे सामनेला मैं उसे पुछूँगी तेरे हातों से पहना हुआ मंगल सुसर दिखा दे मुझे तब मैं तेरी बात मानूँगी आखिर देवी है कहां जहां भी हो देवी मेरी पत्मी है कि तुने पत्मी length को जहां एफ। आओんな इंस SAY कि ऊव। पीजे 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 देवी तुझे वहां से बाहर लाने के लिए ही इसे मैंने यहां लाकर पड़क दिया इससे तलबा तलबा कर तुझे नीचे आने पर बिवश्च कर दिया अब आच्छा अंति वर्त पूरा नहीं कर पाएगी सब वर्त है जानती है क्यों उदर देख अगनी जौला की भात जनने वाले सूर्य को राहू रिकल रहा है देख संपूर्ण सूर्य करहण होने वाला है देवी इस समय तू एक साधारन साथ है एक शक्त ही तुच्छ सा वो वर्त जिसे केवल देवी देवता ही रखते हैं उसे एक तुच्छ साथ कैसे रख पाएगा रख नहीं पाएगा देवी ये ग्रहन हटे तक तेरे वर्त का समय भी समाप्त हो जाएगा विजय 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 मैं हूँ विजय देवी देवी यहां विजय विजय मैंने कह था ने यदि कभी सच बताना पड़ा तो सबसे पहले तुम्हें ही बताऊंगी समय आ गया है सच गया है सुनो देवी भलाई के कामें तुम्हें कभी हार नहीं मननी चाहिए। ग्रहन की वज़य से व्रध प्र Хотя ज़े को कि कभी को ग्रहन नहीं लगा उसी प्यार के भल पर तुम्हें व्रत पुरा करोगी। औंकार की नाद से ही इस प्रहमांड की स्रिष्टी हुई है। आज उसी नाद में तुम अपनी दिवरे शक्ति को दोबारा पाओगी देवी। दोबारा पाओगी। लाओगी। वस्सार को अपनी दिवरे शें पुम अपनी दिवरे शच्च्ति को अपनी दाओगी। आए किसी को नहीं है पदा आशर्य की है कता युग युग से चलती है हिम गिरी भी ना जाने देवी रहस्यों को रुश्मनी भी ना समझें कैलाश पर्वत विहल जाएं शक्ती से पत्थर येक दिन पिखल जाएं भक्ती से महाधोर दुश्कर महावे रिधी को बदल डाले आदमा का ये बल है विजय तुम्हारी भावी की व्रत में दंत्र कोई न कोई रुकावट तवर्ष्य डालेगा लेकिन उस व्रत को पूरा कराने के लिए तुम्हें प्रत्न करना होगा ये तुम्हारा उत्तरदायत्व है भली तुम मेरे साथ जीवन न बांच सको किन्तु मेरा उत्तरदायत् सुनिता आप कब आए आज तुम कितनी सुन्दर लग रही हो जानती हो इस वक्त में देख कर पल भर भी तुमसे दूर रहने को मन नहीं करता हाथ पर धोके आए और देवी मा को प्रणाम कीजे थोड़ी देर पहले तुम उटो और इस नान करके बढ़िया साड़ी पहन कर पूर लगा कर आजाओ पता है आज क्या क्या प्रोग्राम फिक्स के में न एक बढ़िया स्टार होटेल उसमें ब्यूटिफुल डिलक्स कॉटेज वहाँ पर तुम और मैं सुहागरत फिर से मनाएंगे और इस दुनिया को भूल जाएंगे ओके तुमने सुना नहीं उठो ऐसा न न कहिए सदा सुहागन रहूं इसलिए देवी मा के नम पवितर रीती से वरत रखा है देवी मुझे बोल कर गई है कि वरत पूरा होने तक मुझे यासे उठना भी ने चाहिए वो जाने कहां साही पता नहीं कब कहां जाती है ये भी नहीं पता उसकी बात मुझे भड़ करें तुम्हारे लिए उसने तुम्हारा दिमाग खराब करके रख दिया है आज जैसा मैं कहता हूं वैसा होना चाहिए तु ही इस तरह की बाते कर रहा है मैं क्या किसी पड़ोसी की बीई को बला रहा हूं हां अपनी पत्नी को ही तो बला रहा हूं कोई जुर्म है इसके साथ थोड़ी दर खोशी से बिताना चाहता हूं ये भी जुर्म है अरे तेरे लिए ही इस्तिये वरत रखा है इस घर की भ परण वहां से उठके मिरे साथ चलोगी, नहीं तो आज पती पत्नी का हमारा ये संबंद खत्म हो जाएगा, उठो, उठो खैरो भावी, ये पूजा खत्म होने तक चाहे भगवान भी आकर बोले तुम यहां से नहीं अटोगी इसे चलना होगा, ऐसा नहीं होगा, अपना दिल साफ और इरादा अटल हो, तो किसी से भी ढरने की ज़रूरत नहीं है, चाहे वो पती ही क्यों ना हो, भावी ये पूजा पूरी करो, बैठो भावी, मेरी बात ठुपड़ा कर ये फिर से बैठेगी, तो उसका नतीजा बुरा होगा, ये जानती है, कमाउन, कमाउन, भावी, अगर सच मुझ तुम्हे इश्वर पर भरोसा है, तो सारा भारिस देवी मा पर छोड़कर, चाहे पयामत भी आ जाए, तुम ये पूजा पूरी करोगी, बैठो भावी, मेरी बात मानो, बैठो, बैठो, वाव, तो आजकल सी किसी पराय मर्स मेरी होगी, अरे पापी, बढ़ माश, तु हमारा लंजी नहीं हो सकता, वो कभी ऐसा नहीं बोच सकता, उसके मुझ से ऐसी बातें बुलवाने माना तो हर्गे जिन्सान नहीं, पिशाच है कोई, पिशाच ही हूँ, राक्षास हूँ, क्यों, देवर और भा आपी पर पुरी निजर डालने वाले तु ही जानवार है, तु ही जानवार है, देवी, तुम्हारा वरत पुरा हुले से पराशक्ती की तीसरी आँख अखंड ज्योती के रूप प्रज्वलित होने वाली है, यदि तुम चली गई, तो तुम्हारा पैत में व्यर्थ हो जाएगा, सब उस महाशक्ती पर छोड़के अखंड ज्योती के लिए आराधना करो देवी मा के समक्ष तुनीता नौ दीपों को जला कर पूजा कर रही है, उन दीपों के जलते हुए तु से छूपी नहीं सकता, वहाँ देवी की पूजा कुछी छड़ों में समाथ होने से दिवित जोदी प्रज्वलित होने वाली है, इस बीच तु अपनी काली शक्ति का उप्योग करके उन नौ दीपों को बुझा दे वहाँ एक अबला की सुहाग की विरुत पाप की शक्ति तांड़ कर रही है, उसके सभा की क्या आत्मा साशी तुम हो, अब जोप क्यों हो, बोलो, आत्मा जोती प्रज्वलित करो जायत जिसा वित्रिस हो भाग्या दाती, जोटा भूबन में तु खिरसी उदरा, विचक का सुथारे नीटू चलिया इंड्रानी रुद्रानी इंड्रानी गिर्वानी नेग्यानी भंवानी परमेश्वरी माः श्रिंकारी विंकारी शेट्रेशी लोकेशी जायत्विसा वित्रिशो भाग्यतात्ती शर्कोटी सूर्यों से चंकी तू सदियों से सिंदूर तुछ को मैं लिपकिन चड़ाओं इंचे प्राणों से विशंकर के फेल को अपाघर परमी वो तुमधना रिश्वरी अधरिशो भी तू सदियों से निकारी शेट्वाथ बुदूर लोकेशी जानी जान फिए श्रेट्वाथ बाया इंध्रे सावित्री इंद्रा निका माक्ष देवी तरुरा परोगाँ शिद्गेरी मिछते बिराजिक वोगा में देवी अभया चले घरचलिया मिरी मा शरानात्राई हो माँ पार्वति पंचा में परे पूत ह heading शांत्री चंज्राणी रुग्द्ब्राणी बतनि तेमद्धुर्बाणी इन्धानी देम्गानी परमेश्वरी मां विंकारी विंकारी खेटेशी लोकेशी गायती साथेटेशो भाग्यताती चेंजय लन्राज इस वक्त है थाखे लिकने वाला क्माभी भॉत है असंभाग में तुम ही बदर्ती आधाय तेरे ओचावाग मेरा शक्षट तेरे पायगे ही वे पे पे शनो गी नहीं क्या जब तुम्हारे भी परवी बने हैं, तैरों में मीरों भी आज़्वे नहीं चा संद्धर्प करने से जब हाद परदाई जिश्टी की तुही पवाद शक्ती निद्धों की शक्ती को वश्मी जो करती है विखश्मल दू धत्रकाई तोरry मैं जब पर शक्ती माहिमा काहिमा कर आशक्ति माहिमा कर आशक्ति जाड़ो यदि तो इसमक्रापथ है कि मूर्थी बनी रहेगी तो तेरे सरक्ष में अग्मी को अपना कर अपनी हाउती जे दूंगी बनी ले लो मेरी अजय को अपना कर आशक्ति अपना कर आशक्ति कि लुठ एक छॉठी वुठी वुठी लुप निकला जानों में जॉला कब इत्वन्ष भड़का तरशन के चैसी है आखे तुम्हारी भीचे जिशुलों से जपडे तुम्हारे बातंट पिम्पो की मनियों को धरके प्रमाज तेरे ये खण है विशन महादाल का रूप देखा तो विश्च में विप्राद भैली माधी क्षण फड़का तरशनद के तुम्हारे चैसे प्रिपाद मूर्टि घंजित मितादे झाल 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 सुनीता, तुम सबसे मुझे कितना अपनापन मिला है, प्रेम मिला है तुम्हारे लोग में, सुनी का जो सागर है, अनुराक है, वो तो हमारे लोग के अमृत में भी नहीं, इसलिए इस लोग को त्यागने का, मेरा मन तो नहीं कर रहा है, किन्तो यहां रहना हमारे नियम के विरुत है, तुम और तुम्हारे प्रेम को छोड़कर जाने वाली में अभागन हूँ, मुझे पूल मचाना अज के विरुताए उाओने बेटा वीजे, दुखी मत हो Don't be upset, relax मुझे किसी की तसलिकी कोई दोत नहीं है मैं बेल कुछ ठीक हूँ मुझे कुछ नहीं हुआ है Relax, मैं ठीक हूँ छोटे बाबू I'm okay, यार कुछ नहीं हुआ मुझे चाहिए आप रोगा चाहिए मैं ठीक हुआ है आपके भूलो की संस्कृती के अनुसार पहनाई गए मंगल सूत्र की पवित्रता का मान उस पर में शर्कुवी रखना पड़ता है मैं अपनी बेटी को वबहार के रूप में वापस भेज़ना रहा हूँ आज से हमारी ये नार्देवी आपकी देवी है विजे इधर आओ पास हो ना मुझे तुम मत अपना कोई बात नहीं लेकिन ये मत कहना कि तुम मुझे किद्नाप करके नहीं लाए ये सब मेरी बात कॉप भी चुट समझ रहे हैं सच बोलो मुझे तुम सभीश किद्नाप करके लाए थे ना बोलो ना बही तो मैं तुम है के दना पर के तो लागा! के दो लागा!